जैसे निमोनिया, जैसा कि मैंने आपको बताया कि निमोनिया, तो इस सवेरे मैं इसको दवा दिया हूँ तो सुधार कुछ है, लेकिन देखिए नाक इसका गीला है, नाक गीला है बच्चे का, और पेट बिल्कुल देखिए, पेट गौर से यहाँ दिखाइए, पेट देखिए यहाँ बिल्कुल इस टाइप से धक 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 सा कर रहा है। खांसी भी है, इसे खांसी भी है, पेट में, पेट बिल्कुल भक भक मार रहा है, तो ये निमोनिया है। इसका हम ट्रीटमेंट अगर इसको लाइटली लेते हैं और सही से ट्रीटमेंट नहीं करते हैं तो बच्चा का भी कंडीशन ठीक है, लेकिन बिगड़ते समय नहीं लगेगा, हालत ख़राब होता चला जाएगा। तो इसमें हम ट्रीटमेंट कैसे करेंगे, एक तो जैसा मैं आप लोग को बताया हूँ कि सर्दी जुकाम निमोनिया हो तो ये सीनारेस्ट जो इंसानी दवा है, मोनोसेफ ओ, मोनोसेफ ओ सौ एम जी और ये सीनारेस्ट, ये दोनों को हम बच्चा को तीन तीन एम एल दे सकते हैं। तीन एम एल सुबह, तीन एम एल शाम, दो टाइम दे सकते हैं। एक दवा तो ये हो गया, और दूसरा दवा है, आप चाहें तो इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और दूसरा दवा मैं आपको दिखाता हूं कि कहने से विस्तार से मैं इसलिए बता रहा हूं कि थोड़ा समझने वाली बात है, क्योंकि ये बिल्कुल यहाँ भल्ब की तरह इस इस तरीक़ा से चल रहा है इसका, तो सिर्फ दवा देने से काम नहीं होगा, जल्दी रिकवर नहीं करेगा। तो मैं बार बार बोलता हूँ कि भफारा, तो ये भफारा देना यहाँ बहुत ज़रूरी है। तो दवा तो मैं दूंगा ही दूंगा, लेकिन पहले इसको भफारा देना है। तो भफारा में हम क्या करेंगे, देखिए बिल्कुल एक गर्म पानी मैं थर्मस में लाया हूँ, थर्मस में मैं बिल्कुल गर्म पानी लाया हूँ, तो इसमें मैं गर्म पानी लूँगा, उसको पकड़ कर रखना बेटी, बिल्कुल पानी गर्म है, ये मैंने गर्म पानी बिल्कुल लिया है इसमें। और इसमें क्या करेंगे कि भीक्स भीक्स पेबोरब जो भीक्स बाम होता है, जो हम लोग सर दर्द वगैरह जुकाम में लगाते हैं, उसका इस्तेमाल यहाँ करेंगे। इस पानी में हम अंदाज से, जिसे इतना भीक्स हमने डाला है, यानी हाफ चम्मच से भी कुछ कम है क्योंकि बच्चा है, तो हमने इसमें डाला और ये भाप निकलना शुरू हो गया। अब हम इसको क्या करेंगे कि इस तरीक़ा से इसका हम भाप लगाएंगे और एक कपड़ा का सहारा लेंगे ताकि इसके अंदर वो भाप चला जाए। नीचे हाथ लगा के रखेंगे ताकि बच्चे का मुंह ना जले। इस तरीक़ा से कम से कम इसको हम दो मिनट भाप देंगे और दिन में तीन बार देना है, तीन बार भाप दें। हाँ, अभी इस पोजीशन में हम कौन सा दवा का इस्तेमाल करेंगे, हालांकि हम इसमें मोनोसेफो सौ एम जी और सीनारेस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते थे, लेकिन हालत ज़्यादा ख़राब है, क्रिटिकल है। अगर पेट शांत रहता और सिर्फ सर्दी जुकाम रहता तो और हल्का बुखार रहता तो मैं कर सकता था मोनोसेफो सौ एम जी और सिनारेस्ट का इस्तेमाल कर सकता था। लेकिन पेट जब अप डाउन हो रहा है तो हालत ज़्यादा ख़राब है, बिगड़ते टाइम नहीं लगेगा। इसके लिए हम इमीडिएटली बिल्कुल इफेक्टिव दवा का इस्तेमाल करेंगे। तो इसमें ज़रूरत पड़ेगा एक C P M C P M हमको लेना है जो जीट के नाम से है, सीपीएम इसमें इस्तेमाल हम कर लेंगे। और विटामिन बी कम्प्लेक्स जो ट्राइवेट के नाम से है, दूसरा कंपनी के भी हो सकता है, लेकिन इसमें हम सीपीएम इस्तेमाल कर लेंगे और विटामिन बी इस्तेमाल कर लेंगे जो जीट और ट्राइबिट ट्राइबिट के नाम से यहाँ है। और साथ में फीवर चेक करेंगे और फीवर रहने पर मेलोनेक्स का भी इस्तेमाल करना पड़ सकता है, मेलोनेक्स प्लस का अगर फीवर है तो। अगर फीवर नहीं है तो हम इसको इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे, अगर बुखार है तो हम मेलोनेक्स प्लस भी लगाएंगे। और एक एंटीबायोटिक हमको इनरोफ्लोक्सासिन इसमें देना है। और सभी दवाओं का डोज रहेगा एक एम एल दस किलो बॉडी वेट पे। तो ये लगभग दस किलो का बच्चा है, दस किलो से कुछ कम है, तो हम एक एम एल से कुछ कम हम इसमें इस्तेमाल करेंगे। इंजेक्शन सुई से मेरी बेटी को डर लगता है, वही पकड़ी हुई थी, तो मैं वीडियो को स्क्रिप्ट किया और बेटी को हटाकर ये बच्चे को बांध दिया हूँ, उसको सुई से बहुत डर लगता है। तो इसमें हम क्या करेंगे कि एक तो हम एंटीबायोटिक देंगे इनरोफ्लोक्सासिन। एंटीबायोटिक आप बाड़े में रखें, इनरोफ्लोक्सासिन हमेशा ज़रूरत पड़ेगा, निमोनिया में, सर्दी जुकाम में, खांसी में बहुत इसका रोल है। और अगर ये वीडियो आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो डॉक्टर के राय से ही इलाज करें, ये मेरा एक्सपीरियंस है इसलिए मैं कर रहा हूँ। तो इसको एक एम एल से हम कम ही दे रहे हैं इनरोफ्लोक्सासिन। देखिए इस तरीक़ा से हम इसको पकड़े और बिल्कुल हम पुश कर देंगे, हमने इसको दे दिया है। और यहाँ मैंने इस्तेमाल किया है, अभी आपको मैं बताना भूल गया कि बाईस बाईस नंबर नीडल का इस्तेमाल किया है मैंने, बाईस नंबर नीडल का इस्तेमाल किया है। और चूँकि दवा दूसरा में से निकालना है तो इसको मैं वापस रखूँगा और फिर इसी को इंजेक्ट करेंगे, लेकिन इसको दवा निकालने के लिए दूसरा नीडल का इस्तेमाल मैं करूँगा ताकि उसमें दवा को बाद में भी इस्तेमाल करना है तो नीडल दूसरा होना चाहिए। तो मैंने एक एंटीबायोटिक इनरोफ्लोक्सासिन इसमें दे दिया है इसको। और अब हमें देना है सीपीएम, एक एम एल से कुछ कम सीपीएम लेंगे, दस किलो बॉडी वेट पे एक एम एल इस्तेमाल करना है इसको। तो यहाँ मैंने लगभग एक एम एल से कुछ कम इसको निकाल लिया है और इसी में हम इसमें मिला लेंगे विटामिन बी कम्प्लेक्स, इसका भी डोज इतना ही रहेगा दस किलो बॉडी वेट पे एक एम एल। तो इसको ही मैंने मिला लिया है।
इसको गर्दन के दूसरे साइड में, दूसरे साइड में मैं इसको इंजेक्ट कर दूंगा। अकेले देना थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन मेरे पास कोई आदमी नहीं है तो मैं अकेले ही दे लेता हूँ, इसलिए मैं बांध दिया हूँ कहीं भागे ना। चूँकि इसको फीवर अभी नहीं है तो मैं मेलोनेक्स, मैं फीवर, फीवर नापा था पहले ही, मैं फीवर नाप चुका हूँ, तो इसको फीवर नहीं है तो मैं मेलोनेक्स प्लस का इस्तेमाल नहीं करूँगा। लेकिन ये इंजेक्शन देने के बाद अगर फीवर है तो इंजेक्शन ये भी लगाएं और साथ में एक एम एल, जिस तरीक़ा से मैंने ये दोनों दवा को लगाया हूँ, तीनों दवा को, उस तरीक़ा से फिर इसको भी हम लगा देंगे दस किलो बॉडी वेट पे एक एम एल इंट्रामस्कुलर। तो इस तरीक़ा से आओ, अब आज मैंने इसको किया है ट्रीटमेंट, फिर कल करूंगा और परसों। कम से कम एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करें तो तीन दिन इस्तेमाल आपको करना है और बिल्कुल बच्चा ठीक हो जाएगा। तो इस तरीक़ा से करें, बिल्कुल बच्चा अब सही हो जाएगा। इस तरीक़ा से इनरोफ्लोक्सासिन जो एंटीबायोटिक है बहुत कारगर एंटीबायोटिक है, जिसे दूसरा एंटीबायोटिक आप घोलने वाला रखते हैं तो उसमें आपको खर्च ज़्यादा होता है, बार बार घोलना पड़ता है। तो इनरोफ्लोक्सासिन एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करें जो कि ये है। तो बहुत सारे कंपनियों का अलग अलग नाम से आता है, इसलिए मैं नाम नहीं बता बता रहा हूँ। आप किसी भी कंपनी का लेके इस्तेमाल कर सकते हैं। निमोनिया वगैरह में हफनी है तो उसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको दिखाया कि बच्चे का इलाज जिस, जिस तरीक़ा से मैं किया तो बच्चा बिल्कुल अब कंप्लीट ठीक हो जाएगा। तो मेरा कहना है अंत में यही आप लोग से कि bakari palan एक तो ऐसे ही वैसे ही कठिन विषय है, बहुत सोच समझ के इसमें आए, इनकम बहुत देरी से आता है। तो आपका अगर पूंजी आपके पास है और हिम्मत करने का जज्बा है, मेहनत करने का, तो ही आएँ और प्रॉपर training लेके आएँ, क्योंकि समस्या आ जाएगा तो समाधान, समस्या आए तो उसका समाधान करने के लिए आपको पता होना चाहिए। तो कहीं से भी training लें, प्रॉपर जानकारी लें, और कितना बड़े लोग से training लिए हैं वो मायने नहीं है, कितना आप जानते हैं ये मायने है। तो आप चाहें तो मेरे से भी training ले सकते हैं, अगर आपको मेरे पर भरोसा हो तो training ले सकते हैं, मैंने बहुतों को दिया है। और किसी भी कोने में आप हो वहाँ से training ले सकते हैं। ऑनलाइन क्लास मेरा चलता है, महीने के दस, हर महीने के दस तारीख से चलता है, दस दिवसीय ऑनलाइन, जिसे मैं सभी चीज़ों को डीपली बताता हूँ। और बहुत लोग को ये लगता है कि ऑनलाइन क्लास कैसे हो सकता है, कैसे मैं समझ जाऊँगा। तो मेरा चैलेंज है कि जितना अगर मेरे पास आके आप पढ़ते हैं उससे कहीं ज़्यादा बेटर मैं ऑनलाइन क्लास में समझा सकता हूँ आपको। तो अगर भरोसा मेरे पर कर सकते हैं तो ऑनलाइन क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए आपको बस व्हाट्सअप करना है, व्हाट्सअप पर ये लिखना है कि ऑनलाइन का क्या प्रोसेस है या ऑनलाइन training हम कैसे लें, अपना नाम पता लिखकर इस तरीक़ा से मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, मेरे से training ले सकते हैं। और मेरा छोड़िए, ये बात सुन के तो बहुत सारे लोग गाली भी देंगे कि training के लिए कर रहा है, तो क्यों नहीं, जानकारी भी ना लिए कितना लोग नुकसान में है, जो करते हैं वो जानते हैं, बाकी लोग तो यूट्यूब पर हैं ही सिर्फ वो चाहे जान सामने वाला अपना निकाल के रख दे फिर भी वो गाली ही देंगे। उनको तो लगता है कि इतना कमा रहा है तो क्यों नहीं कमाएगा। कोई चांदी का चम्मच लेकर मैं या कोई और आदमी पैदा नहीं हुआ था, मैंने भी किसी को दिया है तो मैं इतना जाना ये।
और बहुत सारे टीचर हैं, बहुत सारे पढ़ाई करवा रहे हैं, बहुत तरह के लाइन के पढ़ाई करा रहे हैं, कोर्स का पढ़ाई करवा रहे हैं और सब लोग कमा रहे हैं। तो ऐसा नहीं है, जो जानता है वो कुछ कमाएगा ही। तो कम से कम मेरा यही कहना है कि training लेके ही bakri palan करें और bakri palan तभी करें जब आपके पास समय हो, आपके पास कुछ पूंजी हो और आपके पास पेशेंस हो, आपके पास ये क्षमता हो कि आप साल से डेढ़ साल कम से कम आप खुद उस इतना रकम होना चाहिए, इतना आपका बाकी चीज़ें होनी चाहिए कि आप खुद भी उसमें जी लें और बकरियों को भी कम से कम डेढ़ साल जिया लें, क्योंकि डेढ़ साल से पहले आपका कोई इनकम आने वाला नहीं है। धन्यवाद दोस्तों।